तो आज हम जो है हमारे जो चैप्टर नंबर वन का लास्ट टॉपिक समझेंगे, ठीक है ना। वैसे ही बहुत ज़्यादा डिले हो चुका है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, जैसे मोल एंड एवोगाड्रो नंबर का टॉपिक जो हुआ करता था वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड बाकी जो हमने चीज़ें पढ़ी हैं बहुत ज़्यादा जो है हमें कैलकुलेशंस में हेल्प करती है, तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये तीन टर्म्स हैं हमारे पास, theoretical yield, practical yield and percent yield, ठीक है ना, Percentage Yield, ठीक है। तो इन तीनों को डेफिनेशन से मैं आपको ऐसे डिफाइन करूँगा कि आप डेफिनेशन सुनोगे यार आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि कहने क्या चाहती है। But in later I will explain you all these things, okay. Theoretical yield, theoretical yield का दूसरा नाम होता है कैलकुलेटेड यील्ड। कैलकुलेट करते हैं हम इसमें कैलकुलेटेड यील्ड, और एक और नाम होता है इसका Theoretical Yield का Stoichiometric Yield, Stoichiometric Yield, ठीक है। इसके नाम याद रखना, क्या नाम होते हैं। Theoretical Yield को हम कहते हैं कैलकुलेटेड यील्ड या Stoichiometric Yield. तो बहुत सारे क्वेश्चन में कहते हैं calculate the stoichiometric yield, what is the calculated yield, तो घबराना नहीं है आप लोगों ने, ठीक है। तो Theoretical Yield वो होती है कि हम अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट को किसी भी आ, हमारे पास उसकी जो है बैलेंस केमिकल इक्वेशन के थ्रू कैलकुलेट करें। Amount of products calculated with the help of balance chemical equation is called theoretical yield. तो इसके अंदर हम क्या कर रहे होते हैं, कैलकुलेशन कर रहे होते हैं, कैलकुलेशन कर रहे होते हैं बैलेंस केमिकल इक्वेशन के तौर पर। हम थ्योरेटिकल चीज़ कर रहे होते हैं, थ्योरी जो हम पढ़ के आए हैं तो वो थ्योरी को अप्लाई कर रहे होते हैं कि ये थ्योरेटिकल है, हम दिमाग ही सोच रहे होते हैं अगर ये रिएक्ट करेगा तो ये इतना फॉर्म हो रहा है तो हमारे पास क्या क्या होगा, कितना प्रोडक्ट हमको मिलेगा। तो ये हम दिमाग में जो है एक चूहा घोड़ा दौड़ा रहे होते हैं, तो इसको कहते हैं हम Theoretical Yield. मतलब हम अपने बैलेंस केमिकल इक्वेशन जो होती है उसके थ्रू कोई भी एक जो है दो प्रोडक्ट, दो भी रिएक्टेंट जो रिएक्ट करके कितना प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो उसके हम फार्मूलाज के थ्रू, उसके थ्रू हम जानें। ये फिर दूसरी चीज़ आती है Actual Yield. Actual Yield क्या होती है, मतलब हकीकतन यील्ड, मतलब हम यानी प्रोडक्ट को कैलकुलेट करें एक्सपेरी एक्सपेरिमेंटली, हम प्रोडक्ट को कैलकुलेट करें एक्सपेरिमेंटली, मतलब हम वो जो रिएक्शन है दो रिएक्टेंट का करवाएं और हमें जो रिज़ल्ट आए उसको हम कहते हैं Actual Yield, यानी हकीकत में हमें पता चला यार वाकई ये चीज़ है। तो फॉर सपोज एग्जांपल देता हूँ, हम स्टूडेंट्स तकरीबन ऐसा होता है कोई भी पेपर होता है, टेस्ट वगैरह होता है, बोर्ड के एग्जाम्स होते हैं, वो कहता है यार मैंने इतनी तैयारी की है, मेरे तो पक्का यार Chemistry के अंदर साठ में से मेरे तो समझ लो पचपन नंबर तो आ जाएंगे। ये मैं Theoretical Yield दौड़ा रहा होता हूँ, थ्योरी दौड़ा रहा होता हूँ, मैंने कहा मेरे पचपन तो आराम से आ जाएंगे। पर उस बेचारे बच्चे को नहीं पता कि उस बेचारे बच्चे को नहीं पता कि बोर्ड में राइटिंग के मार्क्स कटते हैं अच्छे खासे हर सवाल पर। तो उसने एक थ्योरी लगाई, मैंने यार इतना पढ़ा है तो मैं यार मुझे अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। बट जब वो पेपर देता है, वो क्या आ जाती है जब वो पेपर देता है, मतलब वो प्रैक्टिकल काम कर रहा होता है। तो जब वो प्रैक्टिकल काम कर रहा होता है तो हमको पता चलता है यार उसके कितने मार्क्स आएंगे, बट उसकी हकीकत में पचपन से कम आते हैं, फोर्टी सेवन मार्क्स आते हैं, फोर्टी सेवन मार्क्स आते हैं। तो वो पेपर से पहले क्या कर रहा था, वो Theoretical Yield कर रहा था, अपनी पढ़ाई कर के बेस पर कैलकुलेट कर रहा था मेरे इतने मार्क्स आए। बट जब रिएक्शन हुआ, पेपर हुआ, तो उसको पता चला यार मेरे तो कम आए मार्क्स, ठीक है ना। तो उसको कहते हैं हम Actual Yield. एक्सपेरिमेंटली क्या अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट को हम कैलकुलेट करें। अब तीसरी चीज़ आ जाती है Percentage Yield. तो Percentage Yield में हम एफिशिएंसी मालूम करते हैं और कुछ नहीं, जस्ट एफिशिएंसी मालूम करते हैं। तो Percentage Yield का मकसद ये है कि हम यानी किसी भी ये जो रिएक्शन करवाए इसकी हम एफिशिएंसी मालूम करते हैं कि ये कितना जो है, अ, एफिशिएंट है, हमने जो कैलकुलेशन की है कितनी जो है परसेंटेज है इसकी परसेंट, ठीक है। अगर परसेंट, प्रैक्टिकल यील्ड ये जो है, अगर हमारे Percentage Yield ज़्यादा आती है, Percentage Yield ज़्यादा आती है तो मतलब हमारी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा एफिशिएंट, ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है। कम आती तो लेस, Percentage Yield का मकसद ये लेस एफिशिएंट है, ठीक है ना, एफिशिएंसी, ठीक है ना, मालूम करते हैं। तो हम Actual Yield को एक और नाम दिया जाता है प्रैक्टिकल यील्ड, क्योंकि हम उसमें प्रैक्टिकल काम कर रहे होते हैं। प्रैक्टिकल यील्ड उसमें प्रैक्टिकली वो परफॉर्मेंस हो रही होती है, ठीक है। तो ये उलझना नहीं है, घबराना नहीं है आप लोगों ने, इसको समझना है, ठीक है। The maximum amount of product obtained by chemical, amount of product obtained by chemical reaction, by balance chemical reaction, reaction नहीं आएगा बाय यूजिंग इट्स, मुझे समझ नहीं आई बात। The maximum amount of product obtained by balance chemical reaction, chemical equation I think होना चाहिए यहाँ पर, मुझे मेरे ख्याल से यहाँ पर इक्वेशन होना चाहिए जहाँ तक मुझे इल्म में है, बट मैं कंफर्म करके आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो देखो ये कहता है कि उसको हम कहते हैं Theoretical Yield, जो मैंने आपको बात बताई, जो कि हम अपने जो है बैलेंस केमिकल इक्वेशन के थ्रू मालूम करें, ठीक है। नो मैटर आप जितने भी एक्सपर्टाइज हो, कितने भी यानी आपको इल्म हो भाई ऐसे इसको रिएक्शन करवाना है, आपके पास टेक्निक्स हो, कोई भी एक्स प्लस एक्स को एक्स प्लस वाई को रिएक्ट करवाने पर आपको एक्स वाई मिलेगा, आप कितने एफिशिएंट हो, बट आप कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट जो है छोड़ जाओगे, एक्स वाई को कहीं ना कहीं गिरा दोगे, ठुकरा दोगे, यानी वो गायब हो जाएगी आपको, यानी वो आप उसको कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। यानी अगर मैं टेक्निकली कहूँ तो वो उसको आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, भले आप कितने भी होशियार हो। तो जनरली जो है Actual Yield जो होती है ना, हम ना हमारी कैलकुलेशन से बहुत ज़्यादा कम होती है। कैलकुलेशन हमने की भाई हमारे पास फोर्टीन एक्स वाई है और हमें हकीकत में मिलते हैं nine point eight X Y, तो बाकी कहाँ गए, क्योंकि भाई नीचे पड़ेंगे क्यों, कहाँ गए सारे, ठीक है ना। तो हम कितने भी एक्सपर्टाइज होते हैं किस ना किन चीज़ों का मिस आउट कर जाते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो ये वाला जो पॉइंट है ये बात कर रहा है, मैंने आपको ऊपर जो है बात क्लियर कर दी। तो यहाँ पर कुछ रीजंस है क्यों जो है हमारे पास Actual Yield कम आती है। सबसे पहले ये शायद टेम्परेचर कम हो तो मतलब तमाम के तमाम अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट क्या रिएक्ट ना करें, यानी कुछ, यानी आई थिंक सो डेट कुछ ना कुछ जो रिएक्टेंट है, समझ लो सौ है अगर मालिक्यूल है तो उसमें से माइट भी पॉसिबल है नब्बे करें, दस रिएक्ट ना करें। अब उसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, टेम्परेचर रीज़न हो सकता है, उसकी डेंसिटी हो सकती है रीज़न, ठीक है ना, डेंसिटी कितनी है उसका, मोलरिटी, सॉरी डेंसिटी नहीं, मोलरिटी उसकी कितनी है, ठीक है ना। अब दूसरी, the reactants may form any side product, reactant कोई ना कोई साइड प्रोडक्ट फॉर्म कर जाए। फॉर सपोज अगर मैं कहूँ मेरे पास एक्स एक्स रिएक्ट करके मेरे पास एक्स पचास है, मेरे पास पचास एक्स है, तो मेरे पास मैंने सोचा यार ये इस पचास एक्स की मदद से मुझे मुझे इस पचास एक्स की मदद से मुझे वाई पचास मिलेंगे, तो मगर मुझे नहीं पता था यार, यानी इस एक्स की वजह से एक और चीज़ फॉर्म हो रही है जेड दस अमाउंट में, तो मैंने तो सोचा यार इसमें से पचास मिलेंगे, तो जबकि जेड दस फॉर्म हो रहे हैं, पचास एक्स के मालिक्यूल्स में से दस जो है जेड फॉर्म हो रहे हैं, बट कितने चालीस वाई फॉर्म हो रहे हैं, तो प्रोडक्ट की हमें मुझे अमाउंट कितनी मिली, कम मिली, मतलब वो जेड है साइड प्रोडक्ट है, उसको मैंने नोट नहीं किया, ठीक है। ऐसे माइट भी पॉसिबल है ये रिवर्सिबल रिएक्शन हो, मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ यार ये इतने सारे मेरे पास जो है प्रोडक्ट कम क्यों आया है, प्रोडक्ट इसलिए कम आया भाई प्रोडक्ट तो बढ़ता जा रहा है, बट वही प्रोडक्ट जो है फिर से कन्वर्ट हो रहा है रिएक्टेंट में, रिएक्टेंट में फिर वो रिएक्टेंट वहाँ जा रहा है। माइट भी पॉसिबल है रिवर्सिबल रिएक्शन हो, इक्विलिब्रियम आ गया हो तो फिर भी हमारा बेड़ा गर्क हो जाएगा। और माइट भी पॉसिबल है हम जिस मेथड से जो है कैलकुलेट कर रहे हैं उस मेथड के अंदर कुछ ना कुछ अमाउंट का प्रोडक्ट जो है हम लूज़ कर जाएं, लाइक डिस्टिलेशन, फिल्ट्रेशन, कुछ ना कुछ क्रिस्टलाइजेशन, फॉर कुछ भी हो, हम उसमें भी कुछ अमाउंट का प्रोडक्ट्स वगैरह लूज़ कर जाते हैं। तो ये इतने बड़े जो है सीन होते रहते हैं, बट पहला दूसरा तीसरा बहुत ज़्यादा जो है ये पाया जाता है और माना जाता है ऐसे होगा। तो अब बात करते हैं Percentage Yield. तो केमिकल प्रोसेस की एफिशिएंसी को जज किया जाता है प्रैक्टिकल यील्ड और Theoretical Yield की रेशो पर, ठीक है। तो हमारे पास फार्मूला है percentage yield is equal to practical yield divided by theoretical yield into hundred. Practical yield की जगह आप कहीं पर देखोगे Actual Yield लिखा हुआ होगा, तो Actual Yield प्रैक्टिकल यील्ड बात सेम है। तो फॉर सपोज हमारे पास नीचे गिवन होगी कोई ना कोई कहानी, हाँ एग्जाम्पल गिवन है, तो इस एग्जाम्पल को हम समझते हैं। तो इन्होंने हमें कहा हुआ है कि कैल्शियम कार्बोनेट एच सी एल के साथ रिएक्ट कर रहा है, कैल्शियम कार्बोनेट एच सी एल के साथ रिएक्ट कर रहा है और हमें C A C L two carbon dioxide H two O मिल रहा है। अगर हमारे पास 50 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट है और हमारे पास हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है बहुत सारा है, एक्सेस के है, मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड की तो कमी है ही नहीं हमें, 14.52 gram of CO2 is gas is liberated. और हमें एक्सपेरिमेंट, ये हमें क्या बताया जा रहा है, एक्सपेरिमेंट यील्ड बताई जा रही है। मतलब कौन सी यील्ड है ये, ये Actual Yield बताई जा रही है इसकी। भाई हमने रिएक्शन करवाया तो हमें मिला 14.52 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसमें हमें मालूम करना है इसकी जो एफिशिएंसी कितनी है, Percentage Yield कितनी है और Theoretical Yield कितनी थी उस ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन के थ्रू जो कि ऊपर गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मुझे क्या सी ए सी ओ थ्री के मोल्स निकालने पड़ेंगे, यार हैं कितने मोल्स, तो मास कितना गिवन है, given mass divided by molar mass, 50 given mass इसका मोलर मास होता है 100, तो उसका करेक्ट आंसर आया सी ए कितना होता है 40 40 कार्बन 12 12 48, ठीक है, ये 100 हो गया, 0.5 मोल्स आ गया, 0.5 मोल्स आ गया भाई। Moles of C S C three कितने हैं यहाँ पर 0.5, तो एक मोल दे रहा है, एक मोल, एक मोल सी एस सी ओ थ्री, ऊपर से ये जो आया है ना 1 मोल सी एस सी ओ थ्री, ये कहाँ से आया है, ये यहाँ से बैलेंस केमिकल इक्वेशन से आया है, ठीक है, कि एक मोल सी कार्ब कैल्शियम कार्बोनेट हमको दे रहा है 1 मोल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, तो 0.5 होगा तो 0.5 देगा, 0.1 होगा तो 0.5 देगा। तो हमें पता चल गया 0.5 moles of calcium carbonate will give us 0.5 moles of carbon dioxide, ठीक है। तो देन हमने मालूम क्या करना है, Theoretical Yield of CO2 is now determined by multiplying its number of moles with molar mass. Theoretical Yield हमको कितना पता चलेगा कि हमें कितने ग्राम हो गए कि 0.5 को कार्बन डाइऑक्साइड के मोलर मास से मल्टीप्लाई करेंगे, हमें मिला 22 ग्राम। हमने Theoretical Yield हमने यानी इस कैलकुलेशन से पता चला यार हमें 22 ग्राम क्या मिलनी चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड मिलनी चाहिए, बट हकीकत में हमको 14.52 मिलती है Actual Yield, मतलब ये कम है बहुत ज़्यादा। क्यों कम है भाई, सी ए सी ओ थ्री भाई साइड प्रोडक्ट भी तो फॉर्म हो रहे हैं, साइड प्रोडक्ट भी तो फॉर्म हो रहे हैं, एच टू ओ यहाँ पर ओ की कमी है, सी ए सी एल टू भाई साइड प्रोडक्ट भी फॉर्म हो रहे हैं भाई, समझे बात को। तो हमें Actual Yield तो आपको पता है कम होगी, ठीक है। तो 22 ग्राम ऑफ सी ओ टू हमें मिला। तो अब हमें इसकी एफिशिएंसी मालूम करनी भाई कितनी एफिशिएंसी थी हमारी। तो एफिशिएंसी मालूम करने के लिए हमारे पास फार्मूला था percentage is equal to Actual Yield divide by Theoretical Yield into 100। हमारे पास प्रैक्टिकल यील्ड कितनी थी, वो Actual Yield हमें गिवन थी, ठीक है ना, ऊपर गिवन है, ये रही 14.52, ठीक है, ऑलरेडी गिवन है, डिवाइडेड बाय 22 जो कि हमने यहाँ पर कैलकुलेशन से निकाली 22, तो इसको पुट किया इंटू 100, हमारे पास आया 66%। तो इसकी Percentage Yield कितनी है, 66%, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को बिल्कुल क्लियरली समझ आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।